Welcome back बच्चों। अध्याय फोर्थ, मित्रता। इसमें अपने मित्रों के बारे में बताया गया है कि जो मित्र सच्चे मित्र होते हैं, वो दुख सुख के साथी होते हैं। सच्चे मित्र हमेशा अपने मित्रों की दुख में भी सहायता करते हैं। आओ पाठ को पढ़ें। सुंदरवन में आम का एक पुराना पेड़ था। उस पेड़ पर सलोनी कोयल का एक घोंसला था। जब आम के पेड़ पर फल लगते तो सलोनी मीठे स्वर में गाती। आमों की सुगंध सुगंध का अर्थ है बच्चे यहाँ पर खुशबू, और सलोनी के गीतों से दूर दूर से पक्षी खींचे चले आते थे। सभी पक्षियों के साथ सलोनी की मित्रता मित्रता का अर्थ है यहाँ पर दोस्ती थी। आम के पेड़ के आसपास हरी घास और झाड़ियाँ थी। एक हिरण वहाँ घास चरने आता था। उसका नाम हीरक था। सलोनी उसे मीठे मीठे आम देती। हीरक हिरण भी उसे अपनी पीठ पर बिठाकर सुंदरवन में घुमाता। एक बूढ़ी लोमड़ी भी वहाँ आती थी। एक दिन लोमड़ी ने घास चरते हुए हीरक को देखा। बेटा, यहाँ पे क्वेश्चन बन रहे हैं, प्रश्न बन रहे हैं, जैसे वन का क्या नाम था? क्या नाम था? सुंदरवन। सुंदरवन में कौन सा पुराना पेड़ था? आम का। और कोयल का नाम क्या था? सलोनी। और हि, हिरन का क्या नाम था? हीरक। मुंह में पानी आ गया। सलोनी समझ गई कि कुछ गड़बड़ है। उसने हीरक को लोमड़ी से सतर्क रहने की सलाह दी। सतर्क का अर्थ है यहाँ पे सावधान रहना, कि जो सलोनी कोयल थी उसने हीरक को समझाया कि लोमड़ी से जरा दूर ही रहे। हीरक स्वयं भी लोमड़ी से सतर्क रहता था, सावधान रहता था। एक दिन लोमड़ी ने हीरक से कहा, मुझे हरी घास के एक मैदान का पता है, मैं वहाँ जाती हूँ, तुम भी मेरे साथ चल, चला करो। नहीं नहीं नहीं, हीरक ने घबराते हुए कहा, मुझसे डरते हो?
मैं बूढ़ी हो गई हूँ, मेरे दांत मांस नहीं चबा सकते, इसलिए घास फूस ही खाती हूँ। लोमड़ी ने हीरक को समझाने की कोशिश की। हीरक को लोमड़ी की बातों पर क्या हो गया? विश्वास हो गया। वह लोमड़ी के साथ हरी घास के मैदान तक जाता और खूब मज़े से घास खाता। सलोनी ने हीरक और लोमड़ी की मित्रता देखी तो समझ गई कि हीरक के बुरे दिन आने वाले हैं। सलोनी ने हीरक को बहुत समझाया। हीरक की समझ में सलोनी की एक भी बात नहीं आई। एक दिन सुंदरवन में शिकारी आए। शिकारी जाल बिछाकर पशुओं को पकड़ते थे। शिकारियों ने घास के मैदान में जाल बिछा दिया। लोमड़ी ने उन्हें बिछाते देख लिया। उसने सोचा, यदि हीरक इस जाल में फंस गया तो उसे उसका मांस खाने को मिलेगा। लोमड़ी हीरक को जाल में फंसाने की योजना बनाने लगी। लोमड़ी आम के पेड़ के पास गई और हीरक को बहला फुसलाकर वहाँ ले आई, जहाँ जाल बिछा हुआ था। वहाँ पहुँचते ही हीरक जाल में फंस गया। उसे लोमड़ी की मित्रता पर भरोसा था। उसने लोमड़ी से जाल काटने को कहा, मेरे दांत टूट गए हैं। लोमड़ी ने बहाना बनाया। फिर उसने जैसे ही हीरक पर हमला करना चाहा, वैसे ही कई कोयलें लोमड़ी पर टूट पड़ी। उन्होंने अपनी चोंच से वार करके उसे बुरी तरह घायल कर दिया। लोमड़ी वहाँ से जान बचाकर भाग गई। बेटा, यहाँ पे मुँह में पानी आना, लालच में आना, मुहावरे का अर्थ है ये। और आपने देखा कि लोमड़ी उसकी सच्ची मित्र नहीं थी, क्योंकि वह हिरन को खाना चाहती थी, जिसके कारण उसने ये सारा जाल बिछाया, उसने सारी योजना ये बनाई और वह धोखे से उसके ऊपर वार करना चाहती थी। दरस, दरअसल सलोनी ने सब कुछ देख लिया था। वही सभी कोयलों को बुला लाई थी कि जो उसकी सच्ची मित्र थी सलोनी, उसने ये सारी घटना देख ली थी, इसीलिए उसने सभी कोयलों को बुला लाया। अब समस्या थी हीरक को जाल से बाहर कैसे निकालें। सलोनी को एक उपाय सूझा कि एक सुझाव उसके मन में आया, एक योजना आई। उसने हीरक से कहा, जब मैं सुबह गाऊं तो आँखें बंद करके पेट फुलाकर भूमि पर लेट जाना कि जब मैं सुबह गाना शुरू करूँ तो आप क्या करना, आँखें बंद कर लेना और अपना पेट फुलाकर ज़मीन पर लेट जाना। शिकारी तुम्हें मरा हुआ समझकर जाल उठा लेंगे। जाल उठाते ही तुम भाग जाना। सुबह हुई हीरक को जाल में फंसा देखकर शिकारी बहुत प्रसन्न हुए कि बहुत खुश हुए। कोयल ने गीत गाया और सब कुछ वैसे ही हुआ जैसे कोयल ने सोचा था। हीरक जाल से मुक्त हो गया। उसे बहुत पछतावा हुआ कि उसने सलोनी की बात नहीं मानी थी। वह बोला, मित्र, तुम्हारे बार बार चेतावनी चेतावनी क्या? सावधान होने की सूचना देने पर। लोमड़ी की धूर्तता को नहीं समझा, चालाकी को नहीं समझा। धूर्तता का अर्थ है चालाकी। मुझे माफ़ कर दो कि मुझे क्षमा कर दो। तुमने सच्चे मित्र की तरह मित्रता निभाई कि एक सच्चा जो मित्र होता है उसके सारे गुण आप में है, उसी तरह आपने क्या किया कि मेरे साथ मित्रता निभाई। सलोनी फिर अपनी मधुर आवाज़ में कूकने लगी कि फिर से अपने मधुर मीठी वाणी में वह कूकना शुरू हो गई। इससे हमें बच्चों शिक्षा मिलती है कि हमें एक तो अच्छे लोगों की संगत करनी चाहिए और दूसरी बात कि हमें अपने साथियों का, अपने मित्रों का सुख दुख में भी साथ देना चाहिए। ऐसा नहीं कि हम सुख में ही उनके साथ रहें, जब उन पे कोई विपदा आए, क्या मुसीबत आए तो हमें क्या करना चाहिए उसके लिए? उनका डटकर साथ देना चाहिए, उनका मिलकर साथ देना चाहिए। उनके हमें दुख में भी शामिल होना चाहिए। इसलिए हमें अच्छे लोगों की, सज्जन लोगों की मित्रता करनी चाहिए और और अच्छे लोगों का ही साथ देना चाहिए। जो अच्छे मित्र हो उनका दुख में भी साथ निभाना चाहिए। धन्यवाद।